हेलो बच्चों, welcome back. सो रिलेशंस को फिनिश करने के बाद अब बारी है Functions को समझने की, और यकीन मानो ये बहुत ही ज्यादा आसान सा टॉपिक है और हम इसकी समझ ऑलरेडी ले चुके हैं। हमको सिर्फ जानना है कि फंक्शन होता क्या है, उसके बाद यहाँ पर सारी चीजें जो ज्ञान हमने रिलेशंस के द्वारा प्राप्त किया है उसके जरिए ही हम Functions में आगे फर्दर कंटिन्यू करेंगे और सारी चीजें ऑब्जर्वेशन मात्र से ही आपको समझ आनी स्टार्ट हो जाएंगी, क्योंकि Functions एक बेहद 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 आसान सा टॉपिक है। बट यहां पर ना कई बार कई बार लोग परेशान होते हैं और उसके पीछे ना एक स्पेसिफिक रीजन है कि फंक्शन का जो एग्जैक्ट मीनिंग है ना, हम वो पूरा मीनिंग नहीं देखते, हम सीधा चले जाते हैं टाइप्स ऑफ फंक्शन पे, one one function, onto function और सम स्पेशल Functions पे या सम स्पेसिफिक Functions को पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं, डोमेन रेंज याद करना स्टार्ट कर देते हैं। अच्छा, इस टाइप का फंक्शन होगा तो डोमेन कैसे निकालेंगे, इस रास्ते में भटक जाते हैं। एक्चुअली में इसको समझना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। हमको यहां पर इस लेक्चर के अंदर हमको थोड़ा सा, थोड़ा सा नहीं, मे, मेन जो पार्ट है इसका वो ये है कि रिलेशन के ज्ञान से, जो ज्ञान हमने रिलेशंस को समझने, अ, समझते समय प्राप्त किया था, उस ज्ञान के जरिए फंक्शन से कम्युनिकेट करना है और यहां पर फर्दर अपनी नॉलेज को इस ऑब्जर्वेशन के जरिए बढ़ाना है। तो अब वो पार्ट है क्या, तो उसको शुरू करने से पहले हमें सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि एक्चुअली में ये Functions होते क्या हैं। तो देखो, रिलेशंस हम लोगों ने स्टडी किया है जहां पर आप सेट ए के अंदर और सेट बी के अंदर एक रिलेशन ढूंढते हो या फिर आप बनाते हो। नेचर के अंदर अगर कोई ऑब्जर्वेशन कर रहे हो तो आपको पता है कि यहां पर वैल्यूज ए से लेकर, ए से लेकर जे तक ही यहां पर मायने रखती हैं, तो आपने ए सेट बना दिया। बी सेट के अंदर कहा कि वन से लेकर फाइव तक ही मायने रखती हैं, तो आपने वन से लेकर फाइव तक का एक बी सेट बना दिया। अब इस ए सेट और बी सेट के बीच में आपने रिलेशन डिफाइन किया, रिलेशन डिफाइन किया जिसमें जो वैल्यूज ए सेट के, ए सेट के उस रिलेशन के लिए डिफाइंड हैं उनको हमने डोमेन कहा था, उनको हमने डोमेन कहा था। और ये सारी लाइनें जो मैं बोल रहा हूं ना, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली हैं, क्योंकि इन्हीं को आपको ऑब्जर्व करना है। रिलेशन के ज्ञान के जरिए ही हम फंक्शन का पूर्ण ज्ञान हासिल कर सकते हैं। तो इन बातों को हमें समझना है और ऑब्जर्वेशन के दायरे में लेकर आना है। तो ए सेट के अंदर जितने भी एलिमेंट थे, जितने भी एलिमेंट है उसमें से सारे एलिमेंट आपके डोमेन के अंदर नहीं आते हैं। तो ये बात हमको रिलेशन के द्वारा पता है। और यहां पर ऑल पॉसिबल रिलेशन जो इसके एलिमेंट और इसके एलिमेंट के बीच में हो सकता है वो हम निकालते हैं इन दोनों सेट का कार्टेशियन प्रोडक्ट करके, और रिलेशन से जो सेट बनेगा वो उस कार्टेशियन प्रोडक्ट का जो ए क्रॉस बी हमने किया है उसका सबसेट होता है। ठीक है, so this is now our revision. ये हमने रिलेशन का वो ज्ञान उठा लिया जिसके जरिए अब हमें यहां पर फर्दर कम्युनिकेट करना है। ठीक है, तो हमने कहा कि यार रिलेशंस कई टाइप के होते हैं, सिंपल, थोड़े एक्स्ट्रा उससे डिफिकल्ट, थोड़े और डिफिकल्ट, थोड़े और डिफिकल्ट और बहुत डिफिकल्ट, यानी कि कॉम्प्लेक्स रिलेशन हमारे पास आ गए। तो हम यहां पर एक सबसे सिंपलेस्ट रिलेशन को देखना चाहें तो सबसे सिंपलेस्ट पार्ट क्या होगा, तो सबसे सिंपलेस्ट रिलेशन जो होता है उस रिलेशन को ही हमने नाम दिया फंक्शन। तो अब हम ये कैसे डिसाइड करें कि सबसे सिंपलेस्ट रिलेशन क्या होगा, तो यहां पर हम जानते हैं कि ए जो है, ए का इनपुट देने पर रिलेशन में मान लो एक ऐसा रिलेशन बनाया जिसमें ए का इनपुट देने पर वन आया और ए का इनपुट देने पर टू आया, ठीक है। अगर मैं इसको और सिंपल करना चाहूं तो ये कहूं कि एक इनपुट देने पर सिर्फ एक ही आउटपुट आए, एक इनपुट देने पर यहां पर दो आउटपुट आ रहे हैं। तो ये मैंने सेकंड लेवल की सिंप्लिसिटी रखी है। तो इससे भी और बेटर सिंप्लिसिटी क्या होगा कि एक एलिमेंट का इनपुट देने पर सिर्फ एक ही आउटपुट आए। तो ऐसी चीज को हमने क्या बोला, फंक्शन बोला। पॉइंट को समझना पहली चीज। अब यहां तक तो हम लोग जानते हैं और जनरली हम इस बात को बहुत अच्छे से समझ भी जाते हैं, लेकिन यही लाइन आगे चल के एक डिफिकल्टी क्रिएट करती है, क्योंकि हमने अभी जिस प्रकार से हमने जिस चीज को फंक्शन बोला है इसमें थोड़ा और संशोधन होने वाला है। तो इस बात को हमें यहां पर ध्यान से समझना होगा, ठीक है। तो हमने कहा कि चलो अब बेसिक कुछ रिलेशंस को देखते हैं और उससे डिफाइन करते हैं कि फंक्शन क्या होगा और कैसे होगा। तो अगर मैं कहूं कि मेरा एक रियल नंबर का सेट है, एक रियल नंबर का, आर फॉर रिलेशन नहीं है, आर का मतलब ऑल रियल नंबर का सेट है। इससे मैंने दूसरे रियल नंबर के सेट के साथ एक रिलेशन डिफाइन किया, तो मैं यहां पे आर रियल लिख देता हूं ताकि ये रिलेशन हो जाए। रिलेशन डिफाइन किया R X is equal to, R X is equal to मैं यहां पर कहता हूं एक्स, ठीक है, R X equal to X मैंने डिफाइन कर दिया। अब यहां पर मैंने कहा कि यार अगर मैं इस रिलेशन को देखूं तो यहां पर एक इनपुट पर एक ही आउटपुट आ रहा है। अगर मैं x की वैल्यू लेता हूं, मान लो मैं इसको आगे लिख देता हूं y is equal to relation from x, relation of x है यहां पर जो इक्वल टू है x के बराबर। तो अगर मैं x एज अ इनपुट जो कि इस सेट से आएगा, सेट ए से आएगा, और y जो मेरा आउटपुट होगा वो सेट बी से आएगा। तो अगर मैं यहाँ x की वैल्यू वन लूंगा तो y की वैल्यू वन आएगी, x की वैल्यू टू लूंगा तो y की वैल्यू टू आएगी, x की वैल्यू रूट थ्री लूंगा तो y की वैल्यू रूट थ्री आएगी। यानी कि एक इनपुट पर एक ही आउटपुट आ रहा है। आप यहां पर कोई भी ऐसा नंबर नहीं ढूंढ सकते हो जहां पर आप एक इनपुट लो और आपको दो आउटपुट मिल जाएं। तो अभी तक जो हम यहां पर कह पाए हैं कि एक इनपुट पर एक आउटपुट आएगा, तो उसी चीज को हम लोग क्या कहेंगे, फंक्शन कहेंगे। तो इस हिसाब से ये क्या बन गया मेरे पास, फंक्शन बन गया। तो अब मैं इस आर की जगह बस सिंबल यहां पर चेंज करके एफ लिख दूंगा। So now this is a function from real number set to real number set, और यहां पर भी मैं एफ लिख सकता हूं, चाहे कैपिटल एफ लिखो चाहे स्मॉल एफ लिखो, मर्जी आपकी है, ठीक है। सो अब देखो, अब हम बढ़ते हैं अगले पड़ाव पर, ठीक है। अब हमने कहा कि यार हम लोग यहां पर x ना लेकर, x ना लेकर हम क्या करते हैं, x स्क्वायर लेते हैं, ठीक है, x ना लेकर x स्क्वायर लेते हैं। और यहां पर मेरा function again real number to real number set है, और मैं जानता हूं कि एक वैल्यू अगर मैं दूंगा, अगर मैं वन लिखूंगा तो वन आएगा, टू लिखूंगा तो फोर आएगा, और रूट थ्री लिखूंगा तो थ्री आएगा। यानी एक इनपुट पर अभी भी एक और ही एक और आउटपुट आ रहा है। तो हमने फर्दर यहां पर स्टडी करना स्टार्ट किया कि यार देखो अभी तक तो ये मुझे फंक्शन जैसा ही लग रहा है, तो मैं यहां पर चलता हूं डोमेन के लिए। तो मैंने यहां पर डोमेन देखा, अब थोड़ा और नेगेटिव रीजन में भी स्टडी कर ले। अगर माइनस वन लूंगा तो प्लस वन आएगा, माइनस टू लूंगा तो प्लस फोर आएगा। यानी कि यहां पर माइनस वन लेने पर भी वन आ रहा है और वन लेने पर भी वन आ रहा है। Observation is the first step towards right education. सिर्फ ऑब्जर्व करना, यकीन मानो बहुत आसान सी चीज है। जिस चीज को हम दस बार रट के नहीं समझ पाएंगे उसको हम एक घंटे की ऑब्जर्वेशन में आसानी से समझ सकते हैं। तो ऑब्जर्वेशन करो और यकीन मानो इसके बाद आपको इसको फर्दर कभी भी रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक्चुअल नॉलेज ऑब्जर्वेशन के अंदर ही छुपी हुई है।
तो यहाँ पे मैं कहूँ कि यार देखो सेम आउटपुट मेरा दो अलग-अलग इनपुट पर आ रहा है, लेकिन फंक्शन की जिस, जिस बात को मैंने अभी तक अपने, आ, अपने आप को समझाया वो ये है, एक इनपुट पर एक आउटपुट। तो यहाँ पर वन के इनपुट पर मा-, आ, वन के इनपुट पर प्लस वन आ रहा है, माइनस वन के इनपुट पर प्लस वन आ रहा है, सेम आउटपुट आ रहा है, लेकिन यहाँ पर सेम आउटपुट के लिए सेम इनपुट नहीं है, यानी कि एक इनपुट पर एक ही आउटपुट है। हाँ, अगर ऐसा होता कि मान लो ये एक्स स्क्वायर की जगह मान लो रूट एक्स होता और मैं कहता कि यहाँ पर y is equal to root x होता और मैं x का इनपुट देता वन, ठीक है, तो आउटपुट आता प्लस माइनस वन, यानी कि प्लस वन भी आया माइनस वन भी आया। तो अब मैं कहूंगा एक इनपुट पर दो आउटपुट आए हैं। लॉजिकल, देखो हमें यहां पर चीजें नजर आ रही हैं, तो ये फंक्शन नहीं बना, लेकिन ये फंक्शन है क्योंकि अभी भी एक इनपुट पर एक ही आउटपुट है। सेम आउटपुट, सेम आउटपुट किसी और नंबर पर भी आ सकता है, लेकिन ऐसा, अ, क्या कहते हैं, एक इनपुट पर दो आउटपुट नहीं आने चाहिए। इतनी सिंपल सी कहानी, क्योंकि हम सिंपलेस्ट रिलेशन को देख रहे हैं और उसी को हम लोगों ने नाम दिया है फंक्शन। अब हम यहां पर इसकी डोमेन को देखना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अगर हम इसकी डोमेन को देखें तो डोमेन अगर मैं देखूं, मैं इसमें कोई भी वैल्यू चाहे वो प्लस हो या माइनस मैं डाल सकता हूं। तो इसकी डोमेन आ गई all real number, all real number, ठीक है, ऑल रियल नंबर आ गया। अब मैं रेंज को देखूं अगर, तो रेंज यहां पर मेरी ऑल रियल नंबर नहीं आए, बल्कि चाहे मैं नेगेटिव डालूं आंसर पॉजिटिव आएगा, पॉजिटिव डालूं आंसर पॉजिटिव आएगा, क्योंकि ये एक्स स्क्वायर है। तो यहां पे आ गया all positive real number, all positive real number. तो यहां पर रेंज जो है वो आर प्लस लिखूंगा मैं, और जो, अ, डोमेन है वो मैंने आर लिख दी। तो अब अगर मैं इसको सिंपलेस्ट रिलेशन बनाना चाहता हूं तो रिलेशन के डेफिनेशन से अगर मैं बढ़ूं तो रिलेशंस में हमने सेट्स को इंट्रोड्यूस क्यों किया था, हमने उसको सेट्स, हमने सेट्स को इंट्रोड्यूस क्यों किया था, ये सवाल सबसे इंपॉर्टेंट था रिलेशन के अंदर। और वो इसलिए था कि भाई उस सेट्स के अंदर जो वैल्यू है वो पॉसिबल रीजन में कोई भी रिलेशन बनाया जा सकता है इस पर्टिकुलर परिस्थिति के लिए, ठीक है। तो इसलिए हमने वैल्यूज को यहां से यहां तक रखा और उसका एक सेट बना दिया, ठीक है। तो हमने कहा कि यार अगर मैं इनके सेट्स को देखूं, अगर मैं इनके सेट्स को देखूं तो यहां पर अगर मैं सेट बी के अंदर से आर हटा के आर प्लस कर दूं तो ये भी मेरे लिए काफी है। अगर मैं यहां पर इस सेट को ऑल रियल नंबर ना रख के बी सेट को आर प्लस रखूं तो ये भी मेरे लिए काफी है। तो यहां पर हम सिंप्लिसिटी को थोड़ा और इंक्रीज कर रहे हैं, यानी कि जितनी जरूरत है उतना ही रखा जाए, ठीक है। तो इसको हम फर्दर अब नेक्स्ट स्टेप पे लेके जाते हैं, क्योंकि यहां पे तो बी सेट के साथ ऐसा हुआ है। अब बढ़ते हैं आगे वाले सेट पे, ठीक है। आगे वाले सेट पे सिंपलेस्ट रिलेशन की तरफ बढ़ने के लिए किन चीज, जिन चीजों की जरूरत नहीं है ना, सिंपलेस्ट में कहने का मतलब क्या है कि भाई जिन चीजों की जरूरत नहीं है ना हटाओ उनको, निकालो, जरूरत नहीं है, और जितना सिंपल कर सकते हो उतना सिंपल करने की कोशिश करते हैं। तो अब मैं यहां पर फंक्शन लेता हूं एक्स स्क्वायर ना लेकर यहां पर मैं रूट एक्स लेता हूं, ठीक है, और रूट एक्स लेता हूं और इनके इनपुट और आउटपुट को देखता हूं। अगर मेरे पास रूट एक्स है तो क्लियरली, क्लियरली अभी मेरा function real number to real number है, ठीक है, real number to real number के सेट पे मैंने फंक्शन बनाया है जो फंक्शन के बारे में मैं जानता हूं। तो यहां पर मैं ऑलरेडी एक एग्जांपल देख चुका हूं। तो अगर मैं x का इनपुट वन डालूंगा तो y मेरे पास दो आएंगे, एक माइनस वन आएगा एंड प्लस वन आएगा। अगर मैं x का इनपुट टू डालूंगा तो यहां माइनस रूट टू आएगा एंड प्लस रूट टू आएगा। तो यहां पर ये चीज फंक्शन बनी, जवाब है नहीं। तो अब मैंने कहा कि चलो इसको फंक्शन बनाते हैं। इसको फंक्शन बनाने के लिए मैंने क्या किया, जो बी सेट है मेरे पास उसमें से नेगेटिव नंबर्स हटा दिए या फिर पॉजिटिव नंबर्स हटा दिए, क्योंकि एक रिलेशन फंक्शन क्या है, एक रिलेशन ही तो है। किसी भी एक रिलेशन में आउटपुट वैल्यूज वही आएंगी जो बी सेट के अंदर लाई करेगी। तो मैंने यहां पर इसको आर प्लस ले लिया, क्या ले लिया, आर प्लस ले लिया, ठीक है। अब मैं यहां पर अगर इनपुट वैल्यूज को देखूं तो यहां पर अगर मैं माइनस वन डालूंगा तो क्या मेरे को आउटपुट मिलेगा, जवाब है नहीं। तो यहां पर नेगेटिव नंबर सेट ए के अंदर भी क्या हो गए, इररेलेवेंट हो गए, कोई मतलब नहीं है। तो मैंने यहां पर भी सेट ए को कर दिया आर प्लस। तो यहां पर दो फंक्शन बनाए जा सकते हैं जो कि बन गए मेरे पास f from R plus to, R plus ऊपर बन चुका है और नीचे क्या बन जाएगा आर माइनस, जिसमें पहले वाले फंक्शन में इसको एफ वन बोलते हैं, इसको एफ टू बोलते हैं। पहले वाले फंक्शन में आप इनपुट दोगे तो आपको आउटपुट में पॉजिटिव वैल्यूज मिलेंगी, इसमें जब आप इनपुट दोगे तो आउटपुट में आपको सिर्फ नेगेटिव वैल्यूज मिलेंगी, क्योंकि अब एक इनपुट पर एक ही आउटपुट रहेगा, इसलिए ये रिलेशन नहीं क्या बन गए, फंक्शन बन गए, इसलिए ये रिलेशन नहीं क्या बन गए, फंक्शन बन गए। तो अब देखो यहां पर फंक्शन के मतलब के साथ चले तो एक इनपुट पर एक आउटपुट, एक इनपुट पर एक आउटपुट, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट पार्ट हो गया। और अब यहां पर हमको कुछ देखना है, कुछ समझना है, कुछ पकड़ना है इस बात को। हम सिंपलेस्ट रिलेशन बनाना चाहते हैं, तो सिंपलेस्ट रिलेशन बनाने के लिए हमने कहा कि यार इनके ना डोमेन्स पे अगर फोकस किया जाए, डोमेन्स पे अगर फोकस किया जाए कि भाई डोमेन ही तो वो वैल्यूज हैं जो एज अ इनपुट यूज होने वाली हैं, डोमेन ही तो वो वैल्यूज हैं जो एज अ इनपुट यूज होने वाली है। तो अगर मैं सेम इसी फंक्शन को लूं, ठीक है, और मैं कहूं function from real number to real number, लेकिन इसके अंदर जो डोमेन निकलेगा, अगर रिलेशन वाले नॉलेज से हम पकड़ते हैं तो मेरे पास एक सेट होता है, लेकिन रिलेशन में जो डोमेन होता है, डोमेन का जो सेट बनता है वो सेट ए का सबसेट होता है। यस, तो अब मैं चाहता हूं कि सिंपलेस्ट, यानी कि कोई भी फालतू की चीज रहे ही ना, जो इंपॉर्टेंट है बस वो रहे। तो हमने कहा कि यार फंक्शन के अंदर ना एक चीज और ऐड करते हैं, एक तो ये, आ, एक तो ये हो जाएगा कि, आ, one input, one input equal, one input पे वन आउटपुट, एक पार्ट ये। और दूसरी चीज जो हमने ऐड करी वो ये रखा कि जो आपका सेट ए है वो सेट आप सीधा सीधा डोमेन का बना दो, वो सेट आप सीधा सीधा किसका बना दो, डोमेन का बना दो। तो अब हमने यहां पर फर्दर फंक्शन की डेफिनेशन को थोड़ा और अपडेट किया, मॉडिफाई नहीं कहेंगे, अपडेट किया, क्योंकि मॉडिफिकेशन में चेंजेस होते हैं, इन वर्ड्स को भी समझना होगा। मॉडिफिकेशन का मतलब होता है सम चेंजेस और अपडेट का मतलब होता है जो पिछला है उसके ऊपर कुछ और ऐड किया गया। तो फंक्शन के अंदर दो चीजें ऐड करी हम लोगों ने, मतलब डिफाइन करने के लिए कि सिंपलेस्ट रिलेशन क्या हो सकता है, एक इनपुट पर एक आउटपुट सिंपलेस्ट, और ऐसा सेट बनाना जिसमें भाई कुछ फालतू एक्स्ट्रा है ही नहीं, उस पर्टिकुलर फंक्शन के लिए जो सेट ए है वही आपका डोमेन होगा, वही आपका डोमेन होगा। रिलेशन के अंदर domain can be a subset और equal to of set A जिससे आप रिलेशन बना रहे हो, बट फंक्शन के अंदर जो आपका डोमेन होगा that will be equal to set A.
तो समझ आ गया आपको, यही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको हमें समझना है। और अब यकीन मानो फंक्शन का कोई भी पार्ट आप कभी भी गलत नहीं करोगे। इस ज्ञान के साथ पूरे फंक्शन चैप्टर को समझना अब आसान हो जाएगा। और अब हम यहां पर जो हमारी बुक्स में डेफिनेशन दी होती है ना, उसको समझने के लिए रेडी हो गए हैं। तो वो डेफिनेशन ये है, function is a specific relation from set A to set B for which every element x of set A has one and only one image in set B. तो अब यहां पर देखो, ए सेट मेरा डोमेन है, ठीक है, यानी कि उस फंक्शन के अंदर जो डोमेन की वैल्यू होंगी वो सेट ए के अंदर लाई कर रही हैं। और इसीलिए यहां पर लिखा है, इस इन वर्ड्स को पिक करो, इन वर्ड्स को पिक करो, एवरी एलिमेंट, ठीक है, क्या लिखा है, एवरी एलिमेंट। इसका मतलब सेट ए का हर एक एलिमेंट उस फंक्शन में एज अ इनपुट यूज होना चाहिए, उस फंक्शन के अंदर एज अ इनपुट यूज होना चाहिए। तो एवरी एलिमेंट यानी कि सेट ए ही आपका क्या बन जाएगा, डोमेन बन जाएगा। तो अगर आपको एक क्वेश्चन दिया हुआ है, लॉजिकली पकड़ो क्वेश्चंस को करना, देखो कितना आसान होगा। उसमें सेट ए आपको गिवन है और बोला गया है कि ये फंक्शन है, और पूछा जाए आपसे डोमेन बताओ। कई बार बच्चे बैठ के आधा आधा घंटा सॉल्व कर रहे होते हैं, set A is the domain, काम खत्म। देखो इसी तरीके से आपको आईआईटी स्ट्रिक्ट करेंगे। ये जो नॉलेज है ना, they want to test your knowledge, not कि कितने घंटे बैठ के आप सिंप्लीफाई कर रहे हो, ठीक है। आते हैं सिंप्लीफिकेशन के भी क्वेश्चन आते हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चन बड़े ही सिंपलेस्ट क्वेश्चन होते हैं और वो सिंपल से लॉजिक पे चलते हैं कि आपने कितनी गहराई से ऑब्जर्व करके पढ़ाई करी है। तो ये क्वेश्चन ज्यादा जेन्युइन और ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो यहां पर आपका सेट ए जो है, अब इन चीजों को हम ट्रिक्स बोल देते हैं, तो ये ट्रिक्स नहीं है, ये नॉलेज का वो भंडार है जिसको हमें ग्रैब करना है, ठीक है। तो देखो ये वो डेफिनेशन है जो हमारी एनसीईआरटी में लिखी हुई है, जो भी मैथमेटिक्स की बुक हम पढ़ते हैं उसमें लिखी होती है। स्पेसिफिक रिलेशन यानी कि फंक्शन एक रिलेशन होता है, और मैं कह रहा हूं कि ये सिंपलेस्ट रिलेशन होता है। जो अब देखो मैं जो कह रहा हूं वो पत्थर की लकीर नहीं है, जो मैंने अनुभव किया है इसको पढ़ते वक्त उस वे में मैं अपनी बात आप तक व्यक्त कर रहा हूं, ठीक है। तो ये एक स्पेसिफिक रिलेशन है set A to set B के बीच में, जिसमें every element x of set A, set A का हर एक एलिमेंट का एक और सिर्फ एक इमेज होना चाहिए सेट बी के अंदर, ठीक है। क्या होना चाहिए, सेट बी के अंदर, काम खत्म। तो यानी कि एक इनपुट पर एक ही आउटपुट होना चाहिए, और जो सेट ए है ना आपका, उसके सारे एलिमेंट्स का एक आउटपुट होना चाहिए, एक आउटपुट होना चाहिए। तो यहां पर हमने डोमेन का जो सेट होता है उसी को उस फंक्शन का सेट ए बना दिया, और अब हम कह सकते हैं कि ये बन गया हमारे पास एक सिंपलेस्ट रिलेशन, सिंपलेस्ट रिलेशन। तो भाई यहां पर नाम में ही सिंपल आ गया है, तो फंक्शन मुश्किल कैसे हो सकता है। तो फंक्शन आपका जस्ट अ सिंपलेस्ट रिलेशन है, जिसके लिए दो कंडीशंस मैंडेटरी हो गई हमारे लिए, एक इनपुट पर एक आउटपुट, और आपका हर एक वैल्यू जो सेट ए के अंदर है उसका एक आउटपुट होना चाहिए। और इसी चीज को अब हम लोग एक नया नाम देते हैं, और यहां पर नाम क्या होंगे हमारे वो लिखता हूं मैं, और इस चीज को, इस प्रोसेस को हम लोगों ने नाम दिया मैपिंग। तो अब हमें मैपिंग और रिलेशन में एक डिफरेंस होता है, वो डिफरेंस को समझना होगा, ठीक है। तो उस चीज को भी अब हम समझने लायक हैं और हम समझ जाएंगे कि मैपिंग का क्या मतलब है।
अब देखो यहां पर मेरे पास एक सेट ए है, ठीक है, सेट ए है जिसके एलिमेंट है ए बी सी डी, और यहां पर मेरे पास सेट बी है जिसका एलिमेंट है वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, ये मेरे पास एलिमेंट हो गए। अब यहां पर नामकरण कर लेते हैं, ठीक है, ये सेट ए है, ये सेट बी है। अगर रिलेशन होगा तो यहां पर जो डोमेन होगा वो ए बी सी डी का, मतलब इस सेट का सबसेट भी हो सकता है और पर्टिकुलर रिलेशन भी, वो रिलेशन पर डिपेंड करेगा कि ए सेट भी हो सकता है उसका डोमेन या इसके कुछ एलिमेंट भी हो सकते हैं। लेकिन फंक्शन में ये चारों एलिमेंट आपके तभी ए सेट में आएंगे जब वो डोमेन के अंदर लाई करेंगे। तो यानी A set in function, in function आपका सेट ए ही आपका क्या हो जाएगा, डोमेन, ठीक है, ये फंक्शन के लिए ही डिफाइन किया गया है, ठीक है, बट रिलेशन में जरूरी नहीं कि सेट ए आपका डोमेन हो, ठीक है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। तो हम यहां पर सिंपलेस्ट रिलेशन ढूंढ रहे हैं, इसलिए ये पार्ट हो गया। अब बारी आती है उस चीज को समझने के लिए कि यार ए की मैपिंग अगर हमने वन के साथ कर दी है, बी की टू के साथ, सी की थ्री के साथ, डी की फोर के साथ, ठीक है, तो यहां पर अब हमें, मैं क्या, क्या बताने जा रहा था आपको, हाँ, एक इनपुट पर एक आउटपुट, और यहां पर हमने, हाँ, मैपिंग बताने जा रहा था, सॉरी, ठीक है। अब देखो, अब इस बात को समझना, अब इस बात को समझना मैपिंग का मतलब क्या होता है, ठीक है, और रिलेशन का मतलब क्या होता है। अगर डी का, डी को मैंने फोर के साथ कनेक्ट नहीं किया है, डी को मैंने फोर के साथ कनेक्ट नहीं किया है, तो यहां पर यह बन गया आपका रिलेशन। इस पर्टिकुलर रिलेशन के लिए डोमेन क्या हो जाएगा आपके पास, ए बी सी, और रेंज क्या हो जाएगी आपके पास, वन टू थ्री, ठीक है, वन टू थ्री हो जाएगा। अगर, अगर सेट ए का हर एक एलिमेंट, ठीक है, किसी ना किसी एलिमेंट के सेट बी के किसी ना किसी एक एलिमेंट के साथ कनेक्टेड है, ठीक है, if all elements of set A has a relation with any element of set B, it is called mapping, ठीक है, वो क्या कहलाएगा आपका, मैपिंग कहलाएगा। तो अगर डी फोर के साथ कनेक्टेड नहीं था या कोई भी एक एलिमेंट किसी के साथ कनेक्टेड नहीं था, तो उस केस में वो जस्ट एक रिलेशन है, ठीक है। और इस केस में भी जब सारे एलिमेंट कनेक्टेड हैं तो वो रिलेशन है, लेकिन साथ ही साथ अब आप इस चीज को यूज कर सकते हो वर्ड मैपिंग, ठीक है। तो यहां से अब ये क्यों जरूरी है, इस छोटी सी चीज के लिए क्या जरूरी है, अगर भाई बोल दिया है set A has been mapped with set B, find the domain, set A is the domain, simple, ठीक है। तो ये वर्ड इंपॉर्टेंट था, इसको समझना, ठीक है। अगर सेट ए को सेट बी के साथ रिलेशन बनाया गया है तो हो सकता है कि आपका डोमेन सेट ए का सबसेट हो या फिर इक्वल हो, ठीक है। लेकिन अगर मैप किया गया है तो सेट ए ही आपका डोमेन के सेट के इक्वल है, क्योंकि फंक्शन के अंदर आप करोगे मैपिंग, क्योंकि फंक्शन में every element of x, every element x of set A is, uh, has one and only one image in set B, ठीक है। तो अब यहां पर ये ए जिसको हमने वन के साथ मैप किया है, अब इनपुट आउटपुट तो हम बोलते ही आए हैं, चलो एक नया नाम भी दे देते हैं, इस आउटपुट को हम लोग बोलेंगे इमेज, ठीक है। और इस सेट के जो एलिमेंट है जो एज अ इनपुट यूज कर रहे थे उसको आप बोल सकते हो प्री इमेज, ठीक है। और जो ये सेट बी है आपका, ये तो हम रिलेशन में ही नामकरण कर चुके हैं, सेट बी को हम लोग बोलते हैं को डोमेन, ठीक है, को डोमेन, ये हमारा नाम हो गया। तो फंक्शन के अंदर जो ज्ञान हम लोगों ने लिया है उस ज्ञान के अनुसार सेट ए आपका क्या हो जाएगा, सेट ए, अगर मेरे पास एक फंक्शन है from set A to set B, तो यही सेट मेरे पास क्या होगा, डोमेन होगा, अगर गिवन है तो। वरना आपके कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी बनते हैं जहां आपको सेट ए गिवन नहीं होता है, आपको उसका डोमेन फाइंड करना होता है, तो वहां पर आप बेसिकली सेट ए को या फिर आप कह लो डोमेन को ही फाइंड कर रहे हो, ठीक है। अब बढ़ते हैं सेट बी की तरफ। सेट बी क्या हो जाएगा, आपके पास को डोमेन हो जाएगा। अब हम लोग रेडी हैं फंक्शन के एग्जैक्ट मीनिंग के साथ, ठीक है, जिसमें ये एवरी एलिमेंट बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। इस बात को आपको हमेशा ध्यान रखना है। क्या कब कितना ध्यान रखना है, हमेशा ध्यान रखना है, क्योंकि इसी, इसकी वजह से ही टाइप्स ऑफ फंक्शन में एक जगह दिक्कत आती है, तो उस चीज को हम लोग अब समझते हैं। अब देखो, अब आपने, अब आप कहोगे कि अभी तक हम स्लो स्पीड पे आए थे, बट अब हम चीजों को फास्ट फास्ट समझ सकते हैं अब, क्योंकि हम रेडी हैं फंक्शन में टाइप्स ऑफ फंक्शन को समझने के लिए। तो यहां पर मैं लिखता हूं types of function, types of function, और यहां पर देखो आपके पास आपके स्पेसिफिक अभी लेवल पर टाइप्स ऑफ फंक्शन एंड, आ, आ, क्या कहूं मैं इसको, टाइप्स ऑफ फंक्शन कह लो, और एक और होता है टाइप्स ऑफ फंक्शन, उसमें भी हम वर्ड इंग्लिश का सेम यूज करते हैं, लॉगरिथमिक फंक्शन, एक्सपोनेंशियल फंक्शन, तो वो चीज समझाना चाह रहा था मैं। लेकिन अब हम लेते हैं टाइप्स ऑफ फंक्शन। तो यहां पर हमने दो प्रकार के फंक्शन रखे, onto function, onto function and, uh, one one function, one one function, ठीक है। मैं पहले वन वन लिखना चाहता था बट वो बाद में लिख दिया। और ऑन टू के साथ साथ आपके पास एक आता है into function, into function and आपका आता है many one function, many one function. तो ये अलग अलग, मतलब चार क्यों नहीं बना है उसके पीछे रीजन है। अगर कोई फंक्शन ऑन टू नहीं होगा तो वो इन टू है, अगर वन वन नहीं होगा तो वो मैनी वन है, ठीक है। यानी कि अगर ये हुआ तो ये नहीं है, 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 सिंपल। तो हम यहां पर शुरू करते हैं सिंपलेस्ट रिलेशन के साथ, जो कि है आपका फंक्शन। और यहां पर पहला टाइप जो है वो है आपका वन वन फंक्शन, ठीक है। तो भाई ये वन वन फंक्शन है क्या? तो अगर मैं वन वन फंक्शन को देखूं तो ऐसा फंक्शन, ऐसा फंक्शन जैसे आपने एग्जांपल देखा था अभी, ठीक है, कि जब आपने एफ ऑफ एक्स बनाया था, f of x is equal to root x बनाया था function from R plus to R plus के लिए, ठीक है, R plus to R plus के लिए, या फिर आप कह लो आर प्लस टू आर के लिए, ठीक है, आर प्लस टू आर के लिए आपने यहां पर कर दिया, ठीक है। तो यहां पर ये तो आपका, आ, ये आपका रिलेशन था, सॉरी इसमें क्योंकि एक इनपुट पर दो आउटपुट आएंगे, मैं यहां पर एक्स स्क्वायर लेता हूं, ठीक है, एक्स स्क्वायर लेता हूं, आर, आ, यहां पर R to, hmm, R to R पे लेते हैं हम लोग, ठीक है, आर टू आर पे लेते हैं, बट यहां पर हाँ are to are पे ये फंक्शन बन जाए क्योंकि हर वैल्यू के लिए एक आउटपुट आएगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर इनपुट लिया माइनस वन, आउटपुट आया प्लस वन, इनपुट लिया प्लस वन, आउटपुट आया प्लस वन, ठीक है। अब इस फंक्शन के अंदर अगर मैं देखूं तो सेट ए में अगर मैं माइनस वन और वन लेता हूं, बाकी के एलिमेंट्स भी हैं और बहुत सारे एलिमेंट हैं, यहां पर मैं वन को लूं तो माइनस वन मैप है आपका प्लस वन के साथ और प्लस वन आपका मैप है प्लस वन के साथ। तो एक इनपुट पर एक आउटपुट, एक इनपुट पर एक आउटपुट, तो दिस इज अ फंक्शन। लेकिन, लेकिन यहां पर, यहां पर वन वन का मतलब क्या हुआ, एक इनपुट पर एक आउटपुट तो है लेकिन अब वो आउटपुट और किसी के साथ नहीं आएगा। वन टू वन, इसका और इसके साथ ही रिलेशन है, अब इसका रिलेशन और किसी के साथ नहीं हो सकता है, ठीक है। तो यहां पर ये क्या है, ये मैनी वन फंक्शन है। तो अगर वन टू वन होना है तो जैसे हमने एक्स में लिया था, माइनस वन लेते तो माइनस वन आता, प्लस वन लेते तो प्लस वन आता, इस तरह के फंक्शन कहलाएंगे आपके पास वन टू वन फंक्शन। काम खत्म। कितना सिंपल सा लॉजिक है, यानी कि एक का रिलेशन सिर्फ एक के साथ, one to one function, as simple as that, ठीक है। अगर एक इनपुट पर आउट एक आउटपुट आया और वही आउटपुट किसी और इनपुट पर भी आया तो वो क्या बन जाएगा आपके पास, मैनी वन फंक्शन बन जाएगा। काम खत्म। तो देखो वन वन फंक्शन हमें समझ आ गया। और अब ये बात आपके लिए इंपॉर्टेंट होगी क्योंकि अब आपको जो चीज मिलने वाली है ये उसके लिए सारी कड़ियां, कड़ियां जोड़ने वाला है, तो उस चीज को समझना। नेक्स्ट टाइप है मेरे पास onto function, onto function, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप क्या है, नेक्स्ट फंक्शन क्या है मेरे पास, ऑन टू फंक्शन है। अब जरा इसको समझते हैं, ऑन टू फंक्शन क्या होता है। अगर मेरे पास सेट ए के अंदर ए बी सी डी चार एलिमेंट है, तो ये चारों एलिमेंट, क्योंकि ये फंक्शन है, ये चारों एलिमेंट आपके डोमेन होंगे। लेकिन सेट बी यानी कि को डोमेन के अंदर वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। अगर ए को वन से मैप कर दिया, बी को फोर से मैप कर दिया, डी को टू से मैप कर दिया, सी को थ्री से मैप कर दिया, ठीक है, काम खत्म। लेकिन अब यहां पर आप अगर ध्यान दोगे, ठीक है, अब अगर आप यहां पे ध्यान दोगे तो बी सेट का एक एलिमेंट जो है उसका कोई प्री इमेज नहीं है। बी सेट का एक एलिमेंट जो है उसका कोई प्री सेट, प्री इमेज नहीं है। ध्यान से समझना, बी सेट को हम क्या कहते हैं, बी सेट को हम लोग कहते हैं कोडोमेन, ठीक है, कोडोमेन बोलते हैं। और इसकी अगर मैं रेंज देखूं, ठीक है, रेंज का अगर मैं सेट देखूं तो वो क्या आएगा वन टू थ्री फोर, और कोडोमेन का सेट देखूं तो वो क्या आएगा वन टू थ्री फोर फाइव। तो यहां पर मैं कहूंगा range is a subset of codomain, ठीक है, range is a subset of codomain. अपने, अपने ज्ञान के साथ हम कनेक्ट करेंगे। अगर किसी भी एलिमेंट का कोई सेट बी के अंदर कोई प्री इमेज नहीं है तो ऐसे केस में फंक्शन आपका ऑन टू नहीं होगा, ऐसे केस में फंक्शन बन जाएगा आपके पास इन टू फंक्शन, ठीक है। और अगर यहां फाइव नहीं होता तो ये फंक्शन बन जाता आपके पास ऑन टू फंक्शन, यानी कि बी सेट का हर एक एलिमेंट का कोई ना कोई मैपिंग ए सेट के किसी ना किसी एलिमेंट के साथ होना चाहिए, ए सेट के किसी ना किसी एलिमेंट के साथ होना चाहिए। तो ये बनता है, इस चीज से डिफाइन होता है कि आपका फंक्शन ऑन टू होगा या इनटू होगा। तो ऑन टू वाले केस में, ऑन इनटू वाले केस में range is a subset of codomain, और ऑन टू वाले केस में range is equal to, range का set is equal to codomain का सेट, कोडोमेन के सेट के इक्वल होगा। ये सारी चीजें हम अपनी ऑब्जर्वेशन से लिख रहे हैं, ना कि याद कर रहे हैं। अब यहां पर ना ब्रेन के अंदर एक बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन, अ, उछल रहा होगा कि यार टाइप्स ऑफ रिलेशन में तो समझ आया कि हमने अपने सराउंडिंग में इन रिलेशंस को देखा, ठीक है, लेकिन फंक्शन के अंदर वन टू वन और ये ऑन टू की क्या जरूरत आन पड़ी, ठीक है, इसकी क्या जरूरत आन पड़ी, हम इसको पढ़ के क्या हासिल क्या करेंगे। तो हम यहाँ पर इन चीजों को पढ़ के ये हासिल करेंगे कि दुनिया में कितने ही कॉम्प्लिकेटेड रिलेशंस आपको मिलेंगे, आप उनको छोटे-छोटे टुकड़े बनाकर उनको फंक्शंस की तरह स्टडी कर सकते हो। अब क्योंकि फंक्शंस आपके सिंपलेस्ट रिलेशन होते हैं, तो फंक्शन में जो आपने स्टडी किया है वो नॉलेज का यूज करके आप उन कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। अब बात आती है यहां पर, तो इसकी इनटू और ऑन टू, ये जो आपने वन वन और ऑन टू बताया, ठीक है, इसकी क्या जरूरत है। तो इसकी जरूरत यह है कि अगर मेरा रिलेशन किसी के साथ है तो उसका रिलेशन भी मेरे साथ हुआ। तो यहां पर एक तरफ अगर मैं अपने आप को इनपुट लूं जिससे मैं उस आउटपुट तक पहुंचूं, तो अगर मैं इसको रिवर्स कर दूं, उस आउटपुट को एज इनपुट लूं, तो वो मुझ तक पहुंचा सकता है। यानी कि एक तरफ सीढ़ी चढ़ना है तो सीढ़ी उतरना है, यानी कि हम एक रिलेशन का इनवर्स रिलेशन बना सकते हैं, एक रिलेशन का इनवर्स रिलेशन बना सकते हैं। सिमिलरली अगर मैं फंक्शन का इनवर्स रिलेशन बनाने की कोशिश करूं, इनवर्स फंक्शन बनाने की कोशिश करूं, तो मेरे पास क्या चैलेंजेस आ रहे हैं। अब पॉइंट को समझना, ठीक है, रिलेशन का रिलेशन से मैं बना सकता हूं इनवर्स रिलेशन, इनवर्स रिलेशन, ठीक है, पॉइंट। अब यहां पर फंक्शन को अगर मैं इनवर्स करूं तो क्या बनता है, तो अगर मैं यहां पर देखूं, एक फंक्शन को देखता हूं, ठीक है, इस फंक्शन को देखता हूं ए बी सी, ठीक है, यहां पर है वन टू, एक इनपुट पर एक ही आउटपुट है, ठीक है, तो बी पर टू आया और सी पर भी टू आया, ठीक। अभी क्या है, ये फंक्शन है, एक इनपुट पर एक आउटपुट, बट अब मैं इसका इनवर्स कर देता हूं। इनवर्स किया तो यहां वन टू आया और यहां पर ए बी सी आया, तो वन पे आउटपुट आएगा ए, टू पर आउटपुट आएगा बी एंड सी। लेकिन इनवर्स करने पर ये इनवर्स फंक्शन नहीं रहा, ये बन गया इनवर्स रिलेशन। तो क्या हम ऐसा कर सकते हैं? जवाब है यस, हम कर सकते हैं। ऐसा कोई रूल नहीं है, क्योंकि कई बार हम इसको गलत पढ़ लेते हैं, हमें लगता है कि ये किया ही नहीं जा सकता है। कर सकते हो भाई, जब इसका इन दोनों का रिलेशन इसके साथ है तो उल्टा करने पर भी रिलेशन ही मानो, बस सीधे में वो फंक्शन की तरह बिहेव कर रहा है, उल्टे में वो रिलेशन की तरह बिहेव कर रहा है। इसका मतलब ये नहीं कि आप कर नहीं सकते हो, आप कर सकते हो। बस हमने यहां पर सिंपलेस्ट वे में ही जाने की कोशिश करो। हमने कहा कि ऐसे फंक्शंस हम ढूंढते हैं जिसका इनवर्स करने पर भी फंक्शन ही मिले। तो ये हमने अपने आप को एक टास्क दिया कि ऐसे फंक्शन जिनका इनवर्स करने पर भी हमें फंक्शन मिले, तो उसके लिए क्या पॉसिबिलिटी आ सकती है। अगर ये वन टू वन मैप्ड होता, मान लो यहां पर थ्री होता, इस तरीके से अगर मैप्ड होता तो इनवर्स करने पर भी ये फंक्शन की तरह ही बिहेव करता, ये फंक्शन की तरह ही बिहेव करता। यानी कि इनवर्स फंक्शन बनाने के लिए, इनवर्स फंक्शन बनाने के लिए वन वन होना जरूरी है, वन वन होना जरूरी है। अब हमने कहा कि यार यहां पर एक चौथा एलिमेंट ले आओ, यानी कि इस वक्त आपका रेंज जो है वो कोडोमेन का सबसेट है। जो रेंज है आपका इस फंक्शन में क्या है, वन टू थ्री। अगर मैं इसका इनवर्स करूंगा, अगर मैं इसका इनवर्स करूंगा तो देखो मेरे पास क्या आएगा, मेरे पास आएगा टू थ्री फोर। टू का मैपिंग बी के साथ, थ्री का मैपिंग सी के साथ, बट फोर जो एलिमेंट है उसकी कोई मैपिंग ही नहीं है। अब by the definition of function, जो कि एक सिंपलेस्ट रिलेशन था, उसके हिसाब से every element x of set A, जब आपने इसको इनवर्स कर दिया तो यही बन गया ना आपका सेट ए। अब इनवर्स करने पे ये भी एक फंक्शन है, ये इस फंक्शन का इनवर्स फंक्शन है, लेकिन सिर्फ इसको देखो तो ये एक फंक्शन है, तो फोर की तो कोई मैपिंग ही नहीं है। तो यहां पर इस वक्त ये अगेन फंक्शन नहीं रहा, ये क्या बन गया आपका, ये बन गया आपके पास एक रिलेशन, ये बन गया आपके पास एक रिलेशन। तो फंक्शन क्यों, अगर मैं ये चाहता हूं कि फंक्शन का इन्वर्स करने पर भी फंक्शन आए, तो उसको फंक्शन की जो डेफिनेशन हम लोगों ने बनाई है, ठीक है, जो हम लोगों ने डिफाइन करी है, उससे वो मैच करना चाहिए। तो उसके लिए वन वन होना जरूरी है और साथ ही साथ आपका उसका ऑन टू होना जरूरी है, यानी कि एक भी एलिमेंट खाली नहीं होना चाहिए जिसका कोई प्री इमेज ना हो। तो इसलिए इनवर्स फंक्शन होने के लिए वन वन होना जरूरी है और मैं, ओ सॉरी माफ करना, ऑन टू होना जरूरी है। तो ये कंडीशन बन गया आपका इनवर्स फंक्शन को निकालने के लिए, इनवर्स फंक्शन को बनाने के लिए। मतलब देखो इनवर्स रिलेशन मिल जाएगा आपको, अगर कोई फंक्शन वन वन और ऑन टू नहीं है, ठीक है, कोई बात नहीं, इनवर्स किया जा सकता है, बट उस केस में वो इनवर्स रिलेशन बन जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर कोई फंक्शन वन वन भी है और ऑन टू भी है तो उस केस में आपको मिलेगा प्रॉपरली इनवर्स फंक्शन, ठीक है। इसलिए ये दो चीजें आप लोगों के लिए जरूरी हो गई। तो अब देखो, अब हम यहां पर, अब हम यहां पर इस, इन चीजों के एक दो नाम और होते हैं, उसको देख लो, ठीक है। और वो ये है, वन वन फंक्शन को, वन वन फंक्शन को हम लोग बोलते हैं, अरे एक और नाम देते हैं, नाम याद नहीं आ रहा, और ऑन टू को हम लोग देते हैं onto surjective, injective surjective, yes, onto को बोलते हैं हम लोग सर्जेक्टिव, मैं इस नाम में शायद कंफ्यूज हो सकता हूं, और वन वन को बोलते हैं इंजेक्टिव, ठीक है, इंजेक्टिव फंक्शन बोलते हैं, इंजेक्टिव फंक्शन, और ऑन टू को बोलते हैं सर्जेक्टिव फंक्शन, ठीक है। अगर कोई फंक्शन ये दोनों है, ये दोनों है, तो उसको कंबाइन करके आप एक चीज बोल सकते हो कि ये है आपका बाइजेक्टिव फंक्शन, बाइजेक्टिव फंक्शन, ठीक है। सो इनवर्स होने के लिए आपके फंक्शन का बाइजेक्टिव होना जरूरी है। नाम अक्सर मैं भूल जाता हूं, ठीक है, क्योंकि मुझे काम से मतलब होता है, लेकिन भाई ट्वेल्थ का बोर्ड है तो नाम याद होने चाहिए, ठीक है। तो नाम से वैसे घबराना नहीं चाहिए, मेन मुद्दा क्या है, हमको उसकी समझ होनी चाहिए। तो हमें पता है वन वन को हम इंजेक्टिव बोलेंगे, ऑन टू को हम सर्जेक्टिव बोलेंगे, और अगर कोई ये दोनों है तो उसको बाइजेक्टिव फंक्शन बोलेंगे, और अगर फंक्शन बाइजेक्टिव होगा तो उसका इन्वर्स करने पर आपको इन्वर्स फंक्शन मिलेगा, ठीक है। तो जो क्वेश्चंस आते हैं ना जिसमें कहते हैं कि इनवर्स नॉट पॉसिबल, एक्चुअली में वहां हमको पूरा लिखना चाहिए inverse function not possible, inverse relation तो पॉसिबल है ना, ठीक है। सो यहां पर हम लोगों ने देखो समझ लिया कि फंक्शन क्या है, इनवर्स और टाइप्स ऑफ फंक्शन क्या है, और इनवर्स फंक्शन बनाने के लिए हमको किस चीज की जरूरत है, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। देखो ऑब्जर्वेशन के जरिए हमने पढ़ा, चीजें कितनी आसानी से समझ आ गई। तो ये बात कभी मत भूलना, एवरी एलिमेंट वाली बात, क्योंकि इससे हमें यह पता चला कि अगर आप फंक्शन बना रहे हो set A to set B के अंदर, तो यही सेट आपका डोमेन होगा।
यही सेट आपका डोमेन होगा। अगर आप इनवर्स फंक्शन वाला फंक्शन ढूंढ रहे हो तो आपका फंक्शन वन टू वन मैप्ड होगा और ऑन टू भी होगा, यानी कि बी सेट के अंदर कोई भी एलिमेंट ऐसा नहीं मिलेगा जिसका प्री इमेज ना हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। यानी कि अगर एक एलिमेंट आ गया जिसका कोई प्री इमेज नहीं है तो फंक्शन आपका इनवर्स नहीं बन सकता है, वो इनवर्स करोगे तो रिलेशन बन जाएगा, ठीक है। और फिर हमने क्या देखा कि सेट ए के एलिमेंट्स को हम लोग प्री इमेज कहते हैं, सेट बी के एलिमेंट को हम लोग इमेज कहते हैं। और जब सेट ए का हर एक एलिमेंट का एक इमेज होता है आपके सेट बी के अंदर, उस चीज को हम लोग मैपिंग कहते हैं। अगर कोई एलिमेंट सेट ए का खाली है जिसका कोई कनेक्शन नहीं है सेट बी के एलिमेंट के साथ इस पर्टिकुलर रिलेशन के लिए, तो उसको सिर्फ और सिर्फ हम लोग क्या बोलेंगे, रिलेशन। लेकिन अगर हर एक एलिमेंट सेट ए का किसी ना किसी के साथ कनेक्टेड है तो उसको बोलेंगे हम लोग मैपिंग। तो ये शब्दों के खेल से आपके क्वेश्चन को टफ बनाया जाता है और इन शब्दों को भी हम लोग समझ गए कि ऐसा हमने किया क्यों, सिंपलेस्ट रिलेशन को समझाने के लिए अपने आप को। तो हमने यहां पर कुछ नया नहीं खोजा है, हमने रिलेशंस की दुनिया के अंदर सबसे सिंपलेस्ट फाइन ट्यून करके सबसे सिंपलेस्ट रिलेशन को बताया कि भाई सबसे सिंपलेस्ट होना चाहिए। तो ये कंडीशन अगर वो फॉलो करता है तो वो सबसे सिंपलेस्ट रिलेशन है और उसको हम एक नाम देंगे, हमने नाम दिया उसको फंक्शन। तो देखो इतनी सी कहानी है बस फंक्शन की, और यही है आपका फंक्शन। अब आगे चल के जो मैं एक बार अटका था ना, मैं कह रहा था टाइप्स ऑफ फंक्शन, तो अगेन एक टाइप्स ऑफ फंक्शन है आपका जिसमें हम लोग नामकरण के हिसाब से काम करेंगे। Linear function, polynomial function, exponential function, logarithmic function, ठीक है, trigonometric function, inverse trigonometric function, जो ये प्रकार प्रकार के फंक्शन है, इसको भी हम लोग टाइप्स ऑफ फंक्शन की तरह ही बोलते हैं। बट ये ऑन टू और इन टू या one one many one type वाला नहीं है, ये है आ, हिंदी संस्करण करने में थोड़ी दिक्कत आ रही है और कुछ नहीं। अगर आप भावनाएं समझ पा रहे हो, ये है types of function onto one one, ठीक है, वो हो गए आपके प्रकार, मतलब किस तरह तरह के फंक्शंस हैं, हैं तो उसके अंदर भी आपको ऑन टू और इन टू वन टू ये सब मिलेगा ही मिलेगा उनके अंदर भी, ठीक है। तो यहां पर बोलने के लिए हम लोग बोल देते हैं टाइप्स ऑफ फंक्शन। तो नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम लोग यहां पर इन्हीं प्रकार के फंक्शंस को, सम स्पेसिफिक फंक्शंस को देखेंगे, उनके डोमेन एंड रेंजेस को एक्सप्लोर करेंगे और फंक्शन के अंदर अगला पड़ाव जो हमारा होगा वो और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट, मजेदार और आसान होगा। और वो क्या होगा, फंक्शन को एक्सप्लोर किया जाएगा डीपली। तो यहां पर एक ही लेक्चर के अंदर सारे फंक्शंस नहीं आएंगे, हर टाइप के फंक्शन का एक अलग वीडियो होगा। तो कुछ वीडियो पांच मिनट के भी हो सकते हैं, कुछ पंद्रह मिनट के भी हो सकते हैं, डिपेंड करता है कौन से फंक्शन को हम स्टडी कर रहे हैं। तो यहां पर बहुत सारे वो आएंगे, ज्यादा भी नहीं, छह सात ही वीडियोस होंगे उसकी। लेकिन जैसे ये जनरली आपकी वीडियोस 40 मिनट से लेकर वन आवर तक की होती है, 30 मिनट से वन आवर तक की होती हैं, ये पांच मिनट से लेकर बीस पच्चीस मिनट तक की भी हो सकती हैं। तो सारे पार्ट्स को आपको एक्सप्लोर करना होगा। और हाँ, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस और इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस, ये वाला पार्ट हम रिलेशन चैप्टर के अंदर नहीं लेंगे, ये जाएगा वहीं पर, क्योंकि देखो इनको पढ़ने का फायदा तभी है ना जब हम ट्रिग्नोमेट्री और इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री पढ़ लें, तो ये वाला सेक्शन आपका चला जाएगा सीधा कहां, ट्रिग्नोमेट्री एंड इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री के अंदर। तो वहां पर भी फंक्शन की एक रिवीजन होगी और डोमेन रेंज वाला जो टाइप ऑफ फंक्शन आपका ट्रिग्नोमेट्रिक और इनवर्स, वो वहां पर हम लोग करेंगे। हाँ, लॉगरिथमिक फंक्शन आने वाला है, तो लॉगरिथम के ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, प्लीज उसको देख लेना, ठीक है, तभी उस लॉगरिथम वाले फंक्शन को आप एक्सप्लोर करना।
वरना कुछ समझ नहीं आएगा। ठीक है, हमें यहाँ पर निकालना है डोमेन, रेंज, फंक्शंस के, टाइप्स ऑफ फंक्शन के, कितने प्रकार के फंक्शन है वो सब देखेंगे, क्योंकि ये पूरी मैथ के अंदर, ठीक है, हमारे बेस का काम करने वाला है। फंक्शन सिर्फ एक चैप्टर नहीं है, हर चैप्टर के अंदर फंक्शन है। ठीक है, इसलिए इस चीज को मुश्किल नहीं है, इसलिए इसको ऑब्जर्व जरूर करना। ठीक है, सो इस लेक्चर के लिए इतना ही। मजा आया हो तो प्लीज अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। ठीक है, राइट वे ऑफ एजुकेशन हमारा एम है और उस एम के साथ आप जुड़ो, राइट डायरेक्शन में पढ़ाई करो, बस यही छोटी सी इच्छा है आप लोगों से। ठीक है, सो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take care, bye bye, जय हिंद।